राम राम दोस्तों, अभी आपको एक इतने बड़े सांप के बारे में हम बताने वाले हैं, इतना बड़ा सांप कि मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि आपने या आपके खानदान ने या फिर खानदान के भी खानदान ने कभी भी इतना बड़ा सांप नहीं देखा होगा। इतना बड़ा सांप आपको हम titenoboa के बारे में बताने वाले हैं। titenoboa इतना बड़ा सांप था जो कि आजकल माना जाता है कि पृथ्वी पे मौजूद ही नहीं है, लेकिन कुछ थ्योरीज या फिर कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि अभी भी वो सांप मौजूद है। दरअसल अभी तक आप लोगों ने देखा होगा एनाकोंडा को। एनाकोंडा जो कि होता है सबसे बड़ा और सबसे बड़ा सांपों में उसकी गिनती भी होती है, लेकिन वो आज के ज़माने में, आज के ज़माने में एनाकोंडा बहुत बड़ा सांप होता है। लेकिन दोस्त आज के ज़माने से पीछे ज़माने हम चलते हैं और वहां पे हमें देखने को मिलता था titenoboa. ये प्रूफ के साथ बताऊंगा कि ये होते थे, एकदम कंफर्म बात है। देखिए जो आज के सांप है ना, जिसको एनाकोंडा कहा जाता है, ये बकरी को निगल सकते हैं, कुत्ते को निगल सकते हैं, मतलब इतने साइज के जानवरों को निगल सकते हैं, छोटे-छोटे हिरन को निगल सकते हैं। लेकिन जो titenoboa था ना, वो कितना भी बड़ा मगरमच्छ हो, आपको तो पता है कितना बड़ा मगरमच्छ होता है, उसको भी निगल जाता था। अब आपको लग रहा है अंदाजा कितना बड़ा था। इसको किताबों में मॉन्स्टर स्नैक भी कहा जाता है, क्योंकि दुनिया में आज तक इससे बड़ा स्नैक हुआ ही नहीं है। अब साइंटिस्ट ये बोल रहे हैं, मैं खुद से नहीं बोल रहा। साइंटिस्टों का इस सांप को लेकर के कहना है कि 6.6 करोड़ साल पहले जो पृथ्वी पे उल्का पिंड गिरा था तो titenoboa सांप भी मारे गए थे। लेकिन अभी अमेरिका के कुछ साइंटिस्ट, लगभग 2018 में कुछ साइंटिस्टों ने, अमेरिका के जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने दावा किया था कि ये सांप जो है वो जिंदा है, ठीक है, ऐसे सांप मिल सकते हैं अमेज़न के जंगलों में, ठीक है। आपको पता है अमेज़न का जंगल बहुत बड़ा है, अमेज़न नदी बहुत बड़ी है, इसको ढूंढ पाना लगभग नामुमकिन ही है, क्योंकि इतनी बड़ी है कि इसमें बहुत सारे पैसे लगेंगे अगर सर्च भी किया जाए तो। लेकिन ये दावा किया गया था अमेरिकन साइंटिस्टों के द्वारा 2018 में। अगर titenoboa जो सांप होते हैं उनकी लंबाई की अगर हम बात करें तो लंबाई होती है लगभग 50 फीट। आपको समझ में आ रहा है, 50 फीट लंबाई होती है और इनका वजन लगभग 1500 किलो तक हो सकता है, 1500 किलो। अब आप समझ रहे हो कि क्यों इनको मॉन्स्टर स्नैक कहा गया है। 4 फीट चौड़े हो सकते हैं।
और एक कंकाल भी पाया गया जिसको बोलते हैं ना जीवाश्म, ठीक है, वो जीवाश्म भी पाया गया। लगभग 42 फीट का वो जीवाश्म था, ठीक है। और शोध जब किया गया तो उसकी औसत वजन माना गया कि ये जब रहा होगा, ठीक है, ये स्नैक जब रहा होगा titenoboa, तो 1100 किलो का रहा होगा। ये जीवाश्म जो है वो कोलंबिया की खुदाई में मिले थे। कोलंबिया में जब खुदाई की जा रही थी वहां पे मिले थे और तब जांच हुआ तो 42 फीट लंबा वो जीवाश्म था। यानी आप समझ सकते हो कि कितने बड़े सांप हुआ करते थे। आज अगर होते तो क्या होता। खैर, आप लोग अपना ओपिनियन बताइए और ऐसा ही कुछ अमेजिंग देखने के लिए subscribe करिए। राम राम, मैं हूं अंकित सिंह।